हेलो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं पटाटो स्नेक्स बिल्कुली अलग तरीके से वीडियो देखने से पहले अकार आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले जो नीचे बैल आइकन की घंटी दी है उसे प्रेस कर लें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो चलो फिर चलते हैं पटाटो स्नेक्स बनाने की तरफ अकर दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आया तो हमारी वीडियो को लाइक भी करें जाद जाद लोगों तक सेयर करें यह मैंने दो आलू लिये हैं जिनने मैंने अच्छे से चील कर धुल लिया था और मैंने कद्दुकस कर लेती हूं मैंने अपने दोनों अलू को कद्दूकस कर लिया है यह मैंने कुछ पालक लिया है पटाउटो स्नॉक्स को मैंने अच्छे से दो बार पानी में वोस कर लिया था ये मैं पालक फोडर लाल मिर्च पॉडर हल्दी पॉडर हिंग डाल लेती ती हूं दोस्तों और यह चमच बेसं डाल रही हूं बेशन आप अपने अकोर्णिक कम जादा कर सकते हैं, ये पर मेंदा डाल रहे हूं, मेंदा भी में दो चमज डाल रहे हूं, मेंदा से क्या होता है, एकदम क्रिस्पीनेस आती है, जो पताटो स्नेक्स होते हैं, नमक स्वाद अनुसार, अभी से हम अच्छे से मैस कर लेंगे, क्योंकि जो आलो में होता है मौश्चर होता है इसलिए हमें इसमें पानी नहीं डालना है ऐसे हाथ से मेज करना है या मैंने यह तियल गरेम कर पहले ही कर लिया दा मैं तोड़ा थोड़ा अालो लेकर छोड़ लेती हूं और medium flame पर इसे fry करना है हमें अब इनकी हम side change कर लेते हैं दोस्तों एक बार इस recipe को जरूर try करें और comment करके बताएं कि आपकी recipe कैसी वनी है एक दो बार उलट उलट करता हुए हम इसे निकाल लेंगे खाने के लिए जब तक कि इनका color change नहों हो जाएं दोनों side से दोस्तों ये खाने में बहुत ज़्यादा tasty लगते हैं इनका color change हो गया है अब हम इने एक plate में निकाल लेते हैं ये हमारे बन करके तयार है और ये खाने के लिए बिल्कुल ready है आप इने किसी वी चटनी के साथ enjoy कर सकते हैं ये धनीय चटनी के साथ तो बहुत ज़्यादा tasty लगते हैं thanks for watching this video thank you like share and subscribe झाल झाल